भारत की आजादी के 75 साल आज हम उत्सफ के रूप में मना रहे हैं इस बेश कीमती आजादी को पाने में लाखों सेनानियों को प्रेरित किया नेता जी सुभास चंदर बोस ने क्या अमीर, क्या घरीब हर भारतिये के दिल में नेता जी ने ऐसी आग प्रज्वलित की जिसने न केवल भारत को स्वतंत्र किया बलकि ब्रिटिश समराजी की नीव को ध्वस्त कर दिया नेता जी ने आजाद हिंद फौज को दुनिया की सबसे शक्तिशाली फौज से लड़ने का साहस दिया भारत की पहली अंतरिम सरकार की स्थापना की और 21 अक्टूबर 1943 को पहली बार भारत की धर्ती पर राश्ट्रिय ध्वज भैराया नेता जी सुभाष चंद्रबोस के बेमिसाल योगदान को उनके अदम में साहस भरे प्रेरग जीवन को समय के साथ उस तरह याद नहीं किया गया जिसके वो हकदार थे वर्ष 2014 में जब श्री नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बने उन्होंने नेता जी के जीवन और संदेश नई पीढ़ी तक प्रभावी तरीके से पहुँचाने के लिए संकल्प बद्ध प्रयास किये उनके नित्रित्व में भारत सरकार ने नेता जी के परिवार के सदस्यों को सम्मानित किया नेता जी के अंडमान निकोबार की एतिहासिक यात्रा के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में अंड़मान स्थित हैवलोक द्वीब को स्वराज, नील द्वीब को शहीद और रौस द्वीब को नेताजी सुभाश चंद्रबोस द्वीब का नाम दिया लाल किले में नेताजी को समर्पित संग्रहाले और कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलोबी भारत गैलरी बनाई नेता जी के शौर्य और पराक्रम भरी जीवन गाथा से जन जन को जोडने के लिए उनके जन दिवस 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया इसी कड़ी में नेता जी की 125. जयंती पर प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी द्वारा इंडिया गेट पर नेता जी के होलोग्राम प्रतिमा की स्थापना की गई आज उसी स्थान पर ग्रेनाइट से बनी नेता जी सभास चंदर बोस की प्रतिमा का अनावरन हो रहा है जो भारत की सबसे उची अखंड प्रतिमाओं में से एक है ये प्रतिमा आज़ादी के महानायक को करतग्य राष्ट्र की स्रधान्जली है नेताजी सुभाज की ये प्रतिमा हमारी लोकतानत्रिक संस्ताव हमारे पीडियों राष्ट्रिय करतग्य का बोध कराएगी आने वाली पीडियों को बर्तमान पीडी को निनन पर प्रिनेना देती रहे आईए दिल्ली के इंडिया गेट पर देखिए अथाईस फीट उंची शेई फीट चोड़ी नेताजी सुभास चंद्रबोस की भव्य प्रतिमा ये स्थान जो वर्षों से रिक्त पड़ा था आज आजादी के संदेश से आबाद है तेलंगाना से 1665 किलोमीटर का सफर तैकर 280 मेट्रिक टन ग्रेनाइट सिल्ली दिल्ली पहुँची इसे लाना भी एक चुनोती थी जिसके लिए 140 पहियों वाली 100 फीट लंबी गाड़ी बनाई गई प्रख्यात मूर्तिकार श्री अरुण योगी राज ने इसे आकार दिया शिल्पकारों की टीम ने इसे 26,000 घंटों तक अपने श्रम से सीचा और हमें दिया नेता जी को नमन करने और क्रितग्यता प्रकट करने का अवसर देश के लिए जीने मरने की हमेशा प्रेरणा देती रहेगी ये प्रतिमा जय हिंद